चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम जानते हैं कि आपकी राशियों का क्या हाल है और आपका दिन कैसा रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 23 नवंबर 2024 शनिवार का दिन है और आज अगहन माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी, जिसके बाद चतुर्थी तिथि की शुरुआत होगी। आर्द्रा नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र का आरंभ होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मिथुन राशि में रहेगा और सूर्य वृश्चिक राशि में स्थित रहेगा। 23 नवंबर 2024 शनिवार को किसी दुर्घटना या चोट के कारण मुकदमे का सामना करना पड़ सकता है। इस समय कड़ी मेहनत जरूरी है और जो लोग आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, जैसे बच्चे या पालतू जानवर, उनका ख्याल रखें। सेवा कार्य या स्वयंसेवी गतिविधियों में हिस्सा लेना आपके लिए एक अच्छा अनुभव साबित हो सकता है। आज अपने भविष्य के बारे में सोचने के लिए एक अच्छा समय है। आप आज दूसरों से बातचीत करके अपनी योजनाओं के बारे में साझा करेंगे। यदि आप पुरुष हैं तो किसी खास महिला से भावनात्मक संबंध बन सकते हैं। आज आप थोड़ा सा अभिमान महसूस करेंगे और उसी प्रभाव में सोचने और काम करने की संभावना है। इसके कारण आप किसी बड़े अधिकारी से बात करते हुए आंखें नहीं मिला पाएंगे। यह अच्छा होगा या बुरा, यह आपको आज विचार करना है। सलाह दी जाती है कि आज अपने मन की सुने और व्यवहार कुशलता का परिचय दें। इस राशि के जातकों के लिए आज का दिन ऊर्जावान रहने वाला है। आप अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाते हैं तो आपके लिए यह दिन बेहतर रहेगा। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे लोगों को अपना पूरा ध्यान इस पर केंद्रित करना होगा। लव मैरिज करने वाले जोड़े को अपने साथी के व्यवहार में कुछ समस्या आ सकती है। यदि किसी प्रकार की गलतफहमी थी तो उसे दूर करने के लिए आपको आमने-सामने बैठकर बातचीत करनी होगी। स्वास्थ्य में अगर कोई समस्या थी तो आपको उसे नजरअंदाज करने से बचना होगा। आजीविका के क्षेत्र में प्रयास कर रहे लोगों को सफलता मिल सकती है। आज आप लंबे समय से रुका हुआ कोई काम पूरा करेंगे, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा।
परिवार के लोग भी आज आपका पूरा समर्थन करेंगे और लव लाइफ के मामलों में भी आपको परिवार का साथ मिलेगा। आप अपने प्यार के बारे में परिवार से बात कर सकते हैं। आत्मविश्वास में वृद्धि के कारण आज आपका मन प्रसन्न रहेगा और आपके सभी काम धीरे धीरे बनते चले जाएंगे। आज का अधिकतर समय पारिवारिक गतिविधियों को व्यवस्थित करने में व्यतीत होगा। अपनी कार्य क्षमता और योग्यता के बल पर आप अपने कार्यों को बेहतर तरीके से पूरा कर पाएंगे। प्रॉपर्टी में निवेश करना भविष्य में आपके लिए लाभकारी साबित होगा। कठिन कार्यों के पूरे होने से अन्य समस्याएं सरल लगेंगी। पैसों से संबंधित उतार चढ़ाव रहेगा, इसलिए खर्चों पर नियंत्रण रखना आपके लिए जरूरी होगा। परिवार के लोगों की सलाह पर विचार करते हुए आपको आगे के निर्णय लेने होंगे। भविष्य को लेकर कुछ चिंता हो सकती है और उच्च शिक्षा के लिए प्रयासों को बढ़ाने की आवश्यकता होगी। आज आपको काम से संबंधित नया अनुभव प्राप्त होगा। पार्टनर की अपेक्षाएं अपनी क्षमता के अनुसार पूरी करें। सिर में भारीपन महसूस हो सकता है, लेकिन दिन का आराम आपको अच्छा रहेगा। कार्य की गति तेज होगी और आपको सहयोग भी मिलेगा। नए कार्य मिलने की संभावना है। दोपहर में पड़ोसियों से विवाद हो सकता है, इसलिए वाहन चलाते समय सावधानी रखें। विरोधी भी सक्रिय रहेंगे, लेकिन शाम को शांतिपूर्ण समय बीतेगा। साथ ही मित्रों से मुलाकात भी हो सकती है। सावधान रहें, क्योंकि बेवजह की बातों में उलझकर आप अपने लक्ष्य से भटक सकते हैं। गैर कानूनी कार्य में रुचि न लें। पैसा आने के साथ साथ खर्चे भी बढ़ सकते हैं। किसी नजदीकी मित्र से व्यक्तिगत मुद्दों पर वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, इसलिए सतर्क रहें। आज लव लाइफ के मामलों में घर की व्यवस्था को ठीक बनाए रखने में आपका सहयोग जरूरी होगा। मित्रों के साथ गेट टुगेदर और खुशनुमा प्रोग्राम भी बन सकते हैं। आज आप कुछ ऐसे लोगों से मिलेंगे जो पूरी जिंदगी आपका साथ देंगे। हालांकि व्यस्त रहने के कारण आप अपने साथी को कम समय दे पाएंगे, लेकिन आपका रोमांटिक मूड प्यार में आपके उत्साह को और बढ़ा देगा। अनपेक्षित काम और ईमेल आज आपको व्यस्त रखेंगे और इसका असर आपके रोजमर्रा के कामों पर पड़ सकता है। यदि आप सिंगल हैं तो आज किसी खास व्यक्ति से संपर्क करना न भूलें, क्योंकि बात बनने की पूरी संभावना है। अपने लव लाइफ में उत्तेजना लाने के लिए अपने पार्टनर को यह बार बार बताएं कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं। लोग आपके पास सहानुभूति के लिए आएंगे और आप गलती से इसे ध्यान खींचने का प्रयास मान सकते हैं।
जो लोग पहले से किसी संबंध में हैं, वे दिल से एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिताना चाहेंगे और आप उनके साथ अकेले रहकर चुपचाप बातचीत करके अपने विचार साझा करेंगे। अब बात करते हैं करियर की, तो आज आपके सितारे आपके कार्यस्थल पर प्यार की ओर इशारा कर रहे हैं। हालांकि अत्यधिक स्वाधार और एक गुप्त काम आपके और आपके साथी के बीच दरार पैदा कर सकता है, इसलिए सतर्क रहें। आप अपने कार्य को गोपनीयता के कारणों को समझाने की कोशिश करें और समर्थन मिलने की संभावना है। आपकी विद्या बढ़ेगी और उसमें संतुलन भी बना रहेगा। आज दोस्तों के साथ समय बिताकर न केवल आप अपनी उदासी से छुटकारा पाएंगे, बल्कि अपनी कौशल का प्रदर्शन भी कर पाएंगे। अपने उत्पाद या सेवा की गुणवत्ता में सुधार करके आप मार्केट में धूम मचा सकते हैं। किसी खास से मिला धोखा आपके लिए भविष्य में एक महत्वपूर्ण सबक साबित होगा। हालांकि आज आपको अपने रोजमर्रा के कार्यक्रमों को पूरा करने में कुछ मुश्किलें हो सकती हैं। अपने सहकर्मियों या कर्मचारियों के साथ अपनी योजनाओं और विचारों का आदान प्रदान करें। विज्ञापन, प्रकाशन और कला जैसे रचनात्मक क्षेत्रों से जुड़े लोगों के लिए यह समय सबसे अच्छा है। आज आपके लिए कार्यक्षेत्र वरदान की तरह साबित हो सकता है। बिजनेस में किसी योजना को साकार रूप देने के लिए यह एक अच्छा समय है और पार्टनरशिप से संबंधित कारोबार में भी उचित व्यवस्था बनी रहेगी। हालांकि दोपहर बाद परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल हो सकती है, लेकिन आपकी मेहनत से स्थिति काफी हद तक सामान्य हो जाएगी। आत्मविश्वास में कमी आ सकती है और विरोधियों की सक्रियता से तनाव भी हो सकता है, लेकिन दोपहर का समय राहत देने वाला रहेगा और धन की आवक अच्छी होगी, इसलिए उम्मीदें बनाए रखें। शाम को निराशा हो सकती है और आप आवश्यक कार्य को अगले दिन पर टालने की कोशिश करेंगे। अब बात करते हैं सेहत की, तो आप एक नीरस और रूटीन जीवन शैली के आदी हो चुके हैं और इसका नकारात्मक प्रभाव आपके शरीर पर दिखाई दे सकता है। अब भी समय है कि आप अपनी पहले वाली ऊर्जा और स्टेमिना को वापस पाने के लिए एक्सरसाइज शुरू कर लें, क्योंकि जल्द ही आपको शारीरिक मेहनत वाले काम के लिए बुलाया जा सकता है। अपने तनाव को दूर करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि भले ही आप इसे न जानें, लेकिन आपके आहार की आदतें ही इस तनाव का कारण बन सकती हैं। अगर आप अपनी पर्सनल फाइनेंस को लेकर चिंतित हैं तो आज बजट प्लानिंग करना शुभ रहेगा। ग्रहों की स्थिति यह बता रही है कि इन्वेस्टमेंट के लिए यह दिन अनुकूल है, खासकर यदि आप क्रिप्टो करेंसी में छोटे निवेश पर विचार कर रहे हैं।
जो लोग रियल एस्टेट में निवेश करने की सोच रहे हैं, उनके लिए आज का दिन लाभकारी हो सकता है। इसके साथ ही यदि आप अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी को अपडेट करना चाहते हैं तो यह कदम आज सही साबित होगा। आपके करियर की बात करें तो आज का दिन डिजिटल मार्केटिंग के नए कौशल सीखने या ऑनलाइन पैसे कमाने के विकल्प तलाशने के लिए अनुकूल है। यदि आप बिजनेस स्टार्टअप की योजना बना रहे हैं तो यह समय इसके लिए काफी अच्छा है। तकनीक से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन टेक्नोलॉजी रिव्यूज पर काम करने का है। वहीं लग्जरी लाइफस्टाइल जीने की चाह रखने वालों को आज कोई बड़ा अवसर मिल सकता है। आपके वित्तीय पक्ष को मजबूत बनाने के लिए आज का दिन स्टॉक मार्केट में छोटे लेकिन समझदारी भरे निवेश का संकेत देता है। छात्रों और शिक्षार्थियों के लिए ऑनलाइन शिक्षा शुरू करने का यह एक बेहतरीन समय है। अगर आप ई कॉमर्स बिजनेस में कदम रखना चाहते हैं तो आज की ग्रह स्थिति आपके लिए सहयोगी साबित होगी। साथ ही सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल्स सीखने का निर्णय आज आपके लिए फायदेमंद होगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज का दिन फिटनेस और स्वास्थ्य पर ध्यान केंद्रित करने का है। यदि आप कहीं यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपकी राशि के लिए ट्रैवल और टूरिज्म की योजना बनाने के लिए अनुकूल है। माता पिता के लिए आज का दिन पेरेंटिंग सलाह पर अमल करने का संकेत दे रहा है। घर की सजावट और सुधार के लिए आज का दिन होम इंप्रूवमेंट पर काम करने का एक अच्छा समय है। अगर आप वाहन से जुड़े हैं तो आज ऑटोमोबाइल रिव्यूज पर ध्यान देने से आपको लाभ मिलेगा। साथ ही अगर आप कानूनी मामलों में सलाह लेने का सोच रहे हैं तो ग्रहों की स्थिति के अनुसार आज आपकी राशि के लिए लीगल एडवाइस लेना शुभ रहेगा। कुल मिलाकर आज का दिन आपकी प्रगति और सफलता के लिए कई नए अवसर लेकर आया है, जिन्हें आपको अपने पक्ष में इस्तेमाल करना चाहिए। आज का उपाय, आज आप शनि मंदिर में जाकर शनिदेव की पूजा करें। उन्हें तिल का तेल, काले तिल, काला कपड़ा और लोहे की वस्तु अर्पित करें। जरूरतमंदों को काले कपड़े, काले तिल, सरसों का तेल और लोहे की वस्तुएं दान करें। गरीबों को भोजन कराना भी बहुत फलदायी माना जाता है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।